आती है, इसमें आप फंस सकते हैं कि Creativity और Intelligence में क्या रिश्ता है, ये रिश्ता क्या कहलाता है, कौन से वाला, बुद्धि और रचनात्मकता का। ठीक, तो Creativity और Intelligence, रचनात्मकता क्या है, कुछ नया, कुछ नोवल, कुछ डिफरेंट, कुछ अलग करने की क्षमता सब में नहीं होती है ना, सबको नहीं मिलता लक्ष्मण, तो उसी तरह से Creativity भी मतलब होती है बट अलग-अलग स्तर की होती है। ठीक है, केवीएस बैच बता चुकी हूँ मैं, एडमिशन आज से स्टार्ट हो चुके हैं, और एक बार करियर वाले ऐप पर जा करके देख लो यार, अभी फोकस कर लो पढ़ने पे, है ना। अगर हम बात करें तो नोवल, कुछ नया, कुछ नवीन करने की क्षमता Creativity कहते हैं। हम आउट ऑफ द बॉक्स करना, कुछ हटके करना, आउट ऑफ द लीग करना, ठीक है। <clears throat> Let's learn आप उसका उदाहरण कह सकते हैं। सीटेट की पूरी दुनिया ही बदल गई, लोग कोचिंग्स में फीस देते थे, ऑफलाइन जा जाके बीस-बीस हजार में सीटेट पढ़ते थे। लोगों के पास लोग नहीं बचे जो कोचिंग में आके दो रुपए दे दें आज की डेट में सीटेट के नाम पे, है ना। तो खैर ये सब बातें तो चलती रहेंगी। अगर हम बात करें Intelligence की, यानी बुद्धि की, तो आपकी जो बुद्धि है, जो आपकी सीखने की, तर्क करने की, अडेप्ट करने की क्षमता है, उसका Creativity से क्या नाता है या आईक्यू का Creativity से क्या नाता है। पहला पॉइंट है, researchers have found that the relationship between creativity and intelligence is positive. पहली बात तो ये कि जो बुद्धि और रचनात्मकता का रिश्ता है वो पॉजिटिव माना जाता है, सकारात्मक माना जाता है कि अगर एक सर्टेन लेवल ऑफ बुद्धि आपके पास है, अगर बुद्धि ठीक-ठाक स्तर की है तो उससे कोई नुकसान नहीं होगा Creativity को, है ना। मतलब कि मनीषा, बुद्धि की जब हम बात कर रहे हैं, Intelligence की जब हम बात कर रहे हैं, तो एक सर्टेन लेवल ऑफ आईक्यू तो चाहिए ही होता है ना। एवरेज भी अगर आपके पास बुद्धि है तो वो भी मदद ही करेगी। तो Intelligence और Creativity ऐसा नहीं कि एक दूसरे को प्रभावित नहीं करते, पॉजिटिवली प्रभावित करते हैं। पॉजिटिवली मतलब अगर बुद्धि का स्तर अच्छा है तो Creativity भी बेहतर तरीके से डेवलप हो सकती है, लेकिन ये कोई शर्त नहीं है कि बुद्धि का स्तर अगर अच्छा है तो Creativity भी अच्छी ही होगी, जरूरी नहीं है, है ना। जरूरी नहीं है जिसका आईक्यू हाई है वो क्रिएटिव होगा ही होगा, बट अगर आईक्यू हाई है तो इससे फायदा ही मिलेगा, नुकसान कुछ नहीं है, इसलिए ये क्या है, पॉजिटिव है। 50% मार्क, मार्क्स निशा राजपूत चाहिए केवीएस में। टर्मन इन दी नाइनटीन ट्वेंटीज, चाहे वो टेंथ हो ट्वेल्थ, ट्वेल्थ के बाद में उन्होंने बात की हुई है, टेंथ के बारे में तो नहीं। टर्मन ने 1920 के अराउंड पाया, ये वही टर्मन है जो आईक्यू की बात कर रहे थे, कि that the persons with high IQ, जिनका आईक्यू ज्यादा था, जरूरी नहीं है कि वो क्रिएटिव थे ही थे, यानी आईक्यू का ज्यादा होना Creativity का कोई सूचक नहीं है, लेकिन अगर आईक्यू ज्यादा है तो उससे नुकसान भी कुछ नहीं है, पॉजिटिवली रिलेटेड है। तो इसका मतलब क्या हुआ, हर व्यक्ति जिसका आईक्यू ज्यादा है वो क्रिएटिव होगा ही होगा, not necessary, ठीक। लेकिन एक सर्टेन लेवल ऑफ बुद्धि आपको चाहिए होती है Creativity के लिए। अगर आप बिल्कुल जड़ बुद्धि हैं तो बहुत ही मुश्किल हो जाएगा कि Creativity काम कर पाए।
जड़ बुद्धि तो खैर अपना भी ध्यान नहीं रख पाता, वो अपने आप में अलग टॉपिक है, सीटेट में उतना आपको जानना नहीं होता, कभी पूछेगा भी नहीं आपसे। देखिएगा, अर्थात हर एक हाई आईक्यू वाला बच्चा रचनात्मक हो आवश्यक नहीं है। सिंपल, सरल, सुंदर, सस्ती, टिकाऊ बात। किसी को ये छोटी छोटी बातें समझने में दिक्कत हो रही हो तो आप बता दीजिए। अभी हम ये चार एलिमेंट देखते हैं, फिर आएंगे वापस से Creativity और इसके रिलेशनशिप में डाइवर्जेंट और कन्वर्जेंट थिंकिंग पे, जिससे एक क्वेश्चन मिनिमम आता है हर साल। उठा के देख लो पेपर, चाहे ऑनलाइन हो ऑफलाइन हो, कोई भी पेपर हो किसी भी तरह का। अगर हम देखते हैं Creativity के कुछ तत्व हैं चार, इनसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, पूछा गया है इस बार भी। Creativity के तत्व यानी रचनात्मकता के तत्व, elements of creativity, four elements हैं। एफ एफ ओ ई, ये ट्रिक कह लीजिए आप इसको, या निमोनिक मैं कहती हूँ आपको, बहुत सारे टॉपिक के निमोनिक्स मैंने दिए हुए हैं, यानी वो शॉर्ट फॉर्म जैसे पियाजे की एस पी सी एफ है, अभी हम पढ़ रहे थे थोड़ी देर पहले कुछ और है, ठीक। तो ये क्या है, एफ एफ ओ ई, यानी फर्स्ट है फ्लुएंसी, यानी कोई व्यक्ति है तो उसमें ये चार लक्षण पाए जाएंगे Creativity को लेकर के। एक है एफ फॉर फ्लुएंसी, यानी धारा प्रवाहिता, यानी कोई प्रॉब्लम उसके सामने रखो वो दुनिया भर के थॉट्स, दुनिया भर के आइडियाज दे देगा। ऐसा नहीं है किसी चीज को सॉल्व करने का एक ही तरीका है, मल्टीपल थॉट्स हैं उसके पास, मल्टीपल वेज हैं। फ्लुएंसी है, जैसे आप बोलते भी हैं तो अटक नहीं रहे, मल्टीपल वेज हैं बोलने के। दूसरा आता है फ्लेक्सिबिलिटी, लचीलापन। एक रास्ता काम नहीं कर रहा, दूसरे तरीके से ट्राई करेंगे, दूसरे से नहीं तीसरे से ट्राई करेंगे, ये नहीं अटक गए, अरे बस मम्मी मुझे तो यही पता था, अब तो मुझे नहीं पता कैसे करना है। ऐसा हम तब करते हैं जब हम आलस में होते हैं, अदरवाइज किसी भी चीज को करने के सत्तर तरीके हैं, और ये आलस करते करते एक दिन हमारा दिमाग बंद हो जाता है, फिर हमें नई प्रॉब्लम्स से बचने का मन करता है। तो फ्लेक्सिबिलिटी मतलब एक रास्ता काम ना करे दूसरा, दूसरा काम ना करे तीसरा। वो कहा जाता है ना कि भाई आपका जो अल्फाबेट है उसमें कितने लेटर्स हैं, ट्वेंटी सिक्स। तो अगर प्लान ए काम ना करे बी ट्राई करो, बी ना करे सी ट्राई करो, जेड तक बहुत सारी चीजें हैं। तो ये फ्लेक्सिबिलिटी है कि आप अटक नहीं रहे एक जगह पे। फिर आता है थर्ड, है ना, इसका मतलब आपको रिलेशनशिप्स में बिल्कुल नहीं लेके जाना है कि पर्सन ए काम नहीं कर रहा है तो पर्सन बी पे ट्राई करेंगे, पर्सन बी काम नहीं कर रहा तो ये इसको दिल पे ले जाते हैं। कई लोग रियल जीवन में फॉलो करने लगते हैं, तो आपका जीवन जो है थोड़ा सा अशांतिपूर्ण हो सकता है अगर आप ये रिलेशनशिप्स में अप्लाई करते हैं। ये इतनी फ्लेक्सिबिलिटी है ना, थोड़ी बहुत रिजिडिटी भी चाहिए होती है, बट ठीक है, फ्लेक्सिबिलिटी होनी ही चाहिए। ओरिजिनल यानी ओरिजिनलिटी एक चीज है, ओरिजिनलिटी बोले तो मौलिकता, यानी आपके जो थॉट्स हैं वो मौलिक हों। ऐसा नहीं है किसी ने कुछ किया आपने भी वही कॉपी कर दिया, तो उसको फिर हम Creativity नहीं कहेंगे, उसको कुछ डिफरेंट करना नहीं कहेंगे। फिर आता है फोर्थ एलैबोरेशन, यानी विस्तार, यानी अब जो भी आपने सॉल्यूशन निकाला है, जो भी ओरिजिनलिटी से आइडिया आया है, नोवेलिटी से आइडिया आया है, उसको एलैबोरेट करें, उसको देखें रियल लाइफ इंप्लीकेशन क्या है, कैसे।